Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज तीन फरवरी को RRB NTPC के शिफ्ट वन की परीक्षा खत्म हो चुकी है। तो शिफ्ट वन में जीके, जीएस और Current Affairs के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इन सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। शाम को आपको फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों का कंबाइंड एक एनालिसिस मिलेगा। इसके लिए आपको इसका PDF भी दिया जाएगा। वहाँ पर आपको PDF कहाँ मिलेगा ये हम आपको बता चुके हैं। हमारा एंड्रॉयड ऐप जो है गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, आप वहाँ से इसका PDF download कर सकते हैं। कल तीन फ-, दो फरवरी का जो PDF है वो अवेलेबल नहीं हो सका था किसी कारण से, तो आपको अब वो PDF और आज वाला PDF एक ही साथ वहाँ पर मिल जाएगा। तीन फरवरी और दो फरवरी दोनों का PDF एक साथ वहाँ पर आपको आज मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लें। जिन लोगों को डायरेक्ट लिंक चाहिए एंड्रॉयड ऐप का, वो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाएं, वहाँ पर आपको वो लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज जो पहला प्रश्न पूछा गया है, अभिज्ञान शाकुंतलम में शकुंतला, शकुंतला के बेटे का नाम क्या है? देखिए सबसे पहले याद रखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम जो है ये पुस्तक किसकी है? कालिदास की है, ठीक है। और कई बार हो सकता है आगे ये आपसे सवाल पूछ दे, तो इसमें शकुंतला के बेटे का नाम पूछा गया तो आंसर होगा भरत। नेक्स्ट है, भारत और पाकिस्तान को विभाजित करने वाली रेखा क्या कहलाती है? ये क्वेश्चन पूछा गया है, रेड क्लिफ रेखा इसका नाम है। इसके बाद देखिए, पश्चिमी तट को किस और नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी तट जो है वो दो तरह का है, एक कोंकण तट है जिसको महाराष्ट्र तट और गोवा तट इसको कहा जाता है, और दूसरा है मालाबार तट जो कि केरल और कर्नाटक का तट है, ठीक है। तो एक कोंकण तट हो गया और दूसरा मालाबार तट, आप याद रखिएगा ये पश्चिमी तट है। नेक्स्ट यहाँ पर दिसंबर 2020 में आईसीसी के दशक का बेस्ट मेल क्रिकेटर अवार्ड किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है विराट कोहली को। दिसंबर 2020 के हिसाब से पूछा गया था। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट कितने, अ, बीच को मिला है ये पूछा गया है। बीच जो है कितने बीचेस को मिला है? तो आठ बीच को मिला है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट। इसके बाद पूछा गया है ओरछा जिसे यूनेस्को ने शामिल किया है कहाँ है? तो ओरछा जो है ये मध्य प्रदेश में। इसके बाद देखिए अक्टूबर 2018 में गोवा के मुख्यमंत्री का नाम पूछा गया है, मनोहर पारिकर। 2018 का पूछा गया था, ठीक है। वर्तमान में बात करें तो वर्तमान में कौन है? प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत का नाम याद रखना है, वर्तमान में गोवा के सीएम हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सीडी देशमुख जो है वो पहले भारतीय गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। इसके बाद सवाल पूछा गया बंगाल गजट क्या था? तो बंगाल गजट जो है वो पहला अंग्रेजी समाचार पत्र था, पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर था, ठीक है, न्यूज़पेपर था पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है समानता का अधिकार। देखिए ये रिपीट हुआ है, ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है दो तीन दिन पहले। समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह के बीच में इसका जो है वर्णन किया गया है। मलेरिया का पहला टीका किसने बनाया था, किस कंपनी ने बनाया था? वहां पर दवा की कंपनी के नाम सब दिए गए थे, जैसे जीएसके है, जॉनसन एंड जॉनसन दिया गया था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा जीएसके इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। मलेरिया का पहला टीका किसने बनाया था? जीएसके ने बनाया था। इसके बाद है ग्रेफाइट किस राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? ग्रेफाइट जो है ये सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। ईस्ट इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्थ ईस्ट के मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, जो नॉर्थ ईस्ट है उसके मीठे पानी की सबसे बड़ी झील पूछी गई है, लोकटक झील कहाँ पर है? ये मणिपुर में है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है, किसान सम्मान निधि योजना में कितने रुपए मिलते हैं? तो किसान सम्मान निधि योजना में छः हज़ार रुपये सालाना यानी वार्षिक जो है वो मिलता है छः हज़ार रुपया किसानों को। नेक्स्ट है, बॉक्सिंग में छः बार गोल्ड मेडल जीतने वाली कौन है? तो ये भारतीय पूछा गया था, मैरी कॉम इसका आंसर होगा, हमने आपको ये पहले भी बताया हुआ है। रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2019 पूछा गया है, किसको दिया गया है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार होता है, लिटरेचर के लिए होता है ये, और ये पुरस्कार 2019 में राणा दास गुप्ता को दिया गया था। 2020 का भी याद रख लीजिए, राजकमल झा को दिया गया है 2020 का रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार। इसके बाद केरल का कौन सा नृत्य एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो मोहिनीअट्टम वहां पर आंसर होगा। ऑपरेशन विजय किससे संबंधित है बताइए, कितनी बार ये क्वेश्चन हमने आपको बताया है। ऑपरेशन विजय कारगिल विजय दिवस के अवसर पर हमने आपको बताया था इसके डिटेल, ठीक है। तो कारगिल युद्ध से संबंधित है, 1999 का कारगिल युद्ध जो है इससे संबंधित है ये ऑपरेशन विजय, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला सवाल यहाँ पर, सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो किस देश में है? तो अमेरिका इसका आंसर है। इसके बाद नास्कॉम का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो नास्कॉम का फुल फॉर्म होता है national association of software and services companies. इसके बाद सवाल पूछा गया, अच्छा इसी में कभी आपसे पूछ दे कि नैस्कॉम में एम का फुल फॉर्म क्या है, एम का मतलब क्या है, तो फिर आप क्या कीजिएगा, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर एंड सी ओ एम है ये, सीधे एम का फुल फॉर्म नहीं पूछेगा कभी भी, कभी भी पूछेगा ये कॉम का पूछेगा जिसको कंपनीज कहा गया है, ठीक है। तो एन से यहाँ पर देखिए नेशनल है, एसोसिएशन ए से हो गया, एस से हो गया ये सॉफ्टवेयर, इस वाले एस से हो गया सर्विसेज, और जो ये पूरा कॉम है इसका मतलब कंपनीज है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पानीपत का पहला युद्ध पूछा गया है, तो देखिए 1526 में ये हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, इसमें बाबर जीत गया था, ठीक है। इसके बाद है द लिटिल बैलेंस बुक पुस्तक है, इसके लेखक पूछा है कौन है, तो इसके लेखक गैलीलियो गैलीली, गैलीलियो गैलीली जो है वो इसके लेखक हैं, याद रखिएगा, किसके, द लिटिल बैलेंस पुस्तक के, ठीक है, गैलीलियो गैलीली।
नेक्स्ट यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछा गया है, ई सिगरेट पर सबसे पहले किस राज्य ने प्रतिबंध लगाया? ऑप्शन में राजस्थान, हरियाणा, झारखंड ये सभी थे, तो झारखंड इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन देखे। उम्मीद करते हैं आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आपके लिए चंद्रयान टू पर वीडियो बना दी है, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे देता हूँ, वहाँ से आप चंद्रयान टू की वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि आने वाले एग्जाम में आपसे वो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। चंद्रयान वन की वीडियो पहले ही उपलब्ध करा दी थी, आप इस आई बटन से भी डायरेक्ट जो है वो इस वीडियो को देख सकते हैं, चंद्रयान टू की वीडियो को। थैंक यू सो मच, आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।